सन तेरा सो अठ्ञान्बे विक्रमी संवत 1405 चेष्ठ मास की पूर्णीमा का प्रह्म मुर्थ काशिनगर का वो लहरतारा तालाब चहां सर्वर श्रिष्टी रचना हार कबीर पनमात्मा प्रत्वी से सोला शंक कौस दूरी पर स्थित अपने निजधाम से शिश्वरूर धारन कर अपने तेजों मैं शरीर को हलका करते हुए कमल के फूल पर प्रकट हुए जिसके प्रत्तेक्ष दृष्टा थे रिशी अश्टान इस पूरे इकटना प्रम को देख रिशी जी आश्चरे चेकित रह जाते हैं और सोचते हैं आज यह मैंने कैसा दृष्टा देखा ये मेरी भप्ती की उपलब्दी है ये कोई भ्रम पुर्देव से पूछता रिशी अश्टानम जी की गुर्देर थे स्वामे रामानम जी जोके विश्णु जी के उपासक थे और वैश्णो धर्म का प्रचार किया करते थे जिसके लिए उन्होंने 1400 रिशी शिश्य प्रचारक रूप में भी बना रखे थे प्रणाम गुर्देव प्रणाम क्या बात है अश्टानन्द कुछ दुविदा में लग रहे हो हे गुर्देव आपकी आज्या हो तो मैं अपनी एक शंका का समाधान चाहता हूँ कहो क्या बात है हे गुर्देव आज साधना करते समय मुझे आखास से एक प्रकाश नीचे के और आते दिखा जिसे मेरी आखे सहन न कर सकी और आखे बंद हो गई जिसके बाद मेरी आखों के सामने एक नवजाश शिशु का प्रतिविम्ब बन गया उना आखे खोली तो वह प्रकाश तालाप के एक कोने में सिमटता हुआ दिखाए दिया हे गुर्देव प्रपया मेरी शंका का निवारण कीजिए या मेरी भक्ति की कोई उपलब्दी है या कोई दृष्टी दोश हे रिशी ची यह ना तो भक्ति की उपलब्दी है और ना आपका दृष्टी दोश इस प्रकार की घटनाएं उस समय होती है जब उपर के लोकों से कोई देव पुरुष प्रिथ्वी पर अवतार धारन करने के लिए आते हैं और किसी स्त्री के गर्व में निवास कर फिर बालक रूप धारन करके लीला करते हुए अपना अपेक्षित कार्य पूरा कर जाते हैं अश्टानन कोई देव पुरुष उपर के लोकों से आया है अब वह काशी नगर में किसी के घर जन्म लेकर अपना प्रारब्ध पूरा करेगा स्वामी रामानेंजी ने अपने ज्यान आधार से शिष्य अश्टानन जी की शंका का समाधान किया स्वामी जी का मानना था कि अवतार मा के गर्भ से ही जन्म लेते हैं लेकिन स्वामी जी को यह ग्यान नहीं था कि यहां कोई अवतार गर नहीं बलकि स्वयम पूर्ण परमात्मा अवतरित हुए हैं जो किसी माता के गर्भ से जन्म नहीं लेते हैं वहीं दूसरी ओर, काशी में ही नीरू नीमा नाम के एक मुसलमान जुलाहा दमपती भी रहा करते थी। वैसे तो इसी जन्न में वह ब्राह्मन और ब्राह्मनी थी। नीरू का नाम गौरी शंकर और नीमा का नाम सरस्वती था। उनकी कोई संतान भी नहीं थी. वह भगवान शिव की भक्ती करते थे और शिव पुरान के निस्वार्थ कता किया करते थे. उनकी इसी निस्वार्थ सेवा और हिंदु धर्म के बढ़ते प्रचार को देख मुसलिम लोगो द्वारा जबरदस्ती उनको मुसल्मान बना दिया गया जिसके बाद हिंदु धर्म के ही अन्यपंडित ब्रामणों ने उनको मुसल्मान खोशित कर उनका कथा करना और गंगा दर्या में स्तान आदी करना बन कर दिया जिसके बाद नीरू और नीमा रोजाना लहर तारा तालाप पर स्नान करने जाने लगे भले ही उनको मुसल्मान बना दिया गया था परन्तु अब भी भगवान शंकर के प्रती उनकी अटूट श्रथा थी प्रती दिन की तरह प्रह्ममूर्थ में आज भी नीरु और नीमा लहर तारा तालाब पर सनान करने जा रहे थे सन्तान ना होने के कारण नीमा अपने भगवान शूशंकर जी से रोते रोते हिदे से प्रत्ना करते हुए जा रही थी हे भगवान शंकर आपके दरबार में लालों की कमी है एक लाल मुझे भी देते तो मेरा इस संसार में हिस्सा हो जाता नीमा हमारे भाग्य में सन्तान नहीं है अगर होती तो भगवान पहले ही दे देते आप रो मत ऐसे रो रो कर अपनी आखे खराब और कर लोगी हमारा कोई उंगले पकड़ने वाला भी नहीं है इस दुनिया में इसी प्रकार आपस में चर्चा करते करते नीरू और नीमा लहर तारा तालाब पर पहुंच जाते हैं जहां पहले से ही कमल के फूल पर प्रमात्मा प्रकट हो चुके होती है प्रथम नीमा स्नान करके तालाब से बाहर आती है फिर बाग में नीरू स्नान करने के लिए ताला किनारे पर आती है और उसे सामने कमल के फूल पर कुछ हिलता नजर आता है। इसे देख निमा सोचती है कि कोई सर्थ फन हिला रहा है। देखना जी कमल के फूल पर बालक है ये तो बच्चे की चाह में बिल्कुल पागल हो गई है अब तो इसको जल के अंदर भी बच्चे दिखाई देने लग गये है ये शंकर भगवान इसको सद्बुद्धी दो जाता देखना जी देखना जी कमल के फूल पर बालक है बस करनी मा अब तुझे या जल में भी बच्चे दिखाई दे रहे हैं जल में कहां से बालक आएगा ये भगवान देखना जी देखना वो बच्चा डूबेगा जल में ये बालक पता नहीं किसका है अब इसको हम घर लेकर जाएंगे तो नगर के लोग पूछेंगे किसका बालक चुरा कर लाए हो हम बताएंगे कि कमल के फूल पर मिला तो कोई यकीन नहीं करेगा इस बालक को भी चीन लेंगे और पिटाई करके नगर से भी निकाल देंगे अब हिंदों से हमारा संपरक रहा नहीं और मुसल्मानों से भी अभी हमारी इतनी जानकारी है नहीं नीमा इस बालक को यहीं छोड़ दे इसी में हमारी भलाई है अगर इसे लेकर हम नगर में गए तो हमारे साथ बहुत बुरा होगा कोई विश्वास भी नहीं करेगा हम पर नीरू नीमा को सारी स्थिपी से परचित कर रहता है जिसके बाद नीमा बोलती है पता नहीं इस बालक ने मुझ पर क्या जादो कर दिया इसे त्यागना अब मेरे वश में नहीं है क्योंकि इस बालक ने जो मेरे अंदर आकाशन पैदा किया है उसे की वज़े से अब मैं इससे दूर नहीं हो सकती मैं मर सकती हूँ, लेकिन इसे नहीं छोड़ सकती नीमा, तु बहुत सिद्धी हो गई है मैंने तुसे आज तक गुसे से भी नहीं बोला या सोच कर कि तु पहले ही संतान के बियोग में दुखी रहती है परन्तु अब मेरे प्यार का नाजा इस फैला उठा रही है नीरू के काफी समझाने के बावजूद भी निमा नहीं मानती तब नीरू ने रोते हुए आखों में आसू लिए पहले बार निमा के उपर हाथ उठाया और बोला रख दे इस बालक को यही, नहीं तो तुझे थपण मारूंगा नीरू मैं तुमारे लिए ही आया हूँ मुझे घर ले चलो और मैं कोई कुछ नहीं कहेगा यह क्या बालक बोल रहा है जरूर यह भूत प्रेत्या कोई सिद्ध पुरूश है यह शंकर भगवान लाज रखना यह विचार कर बीरू चुपचाप बच्चे को घर ले जाता है परमेश्वर का शरीर बहुत सुन्दर था आँखें जैसे कमर के फूल हो उम्राले बाल, लंबे हाथ और उनकी लंबी लंबी अंगुलिया शरीर से मानू नूर जलक रहा पूरी काशी में ऐसा अदबुद बालक नहीं था नवजाद शिशू रूप परमेश्वर कबीर जी को देखने के लिए पूरा काशी नगर उमर पड़ा जो भी बालक को देखता तो उसके चेहरे से द्रिष्टी हटाने को दिल नहीं करता शिशू रूप परमेश्वर को देख आत्मा अपने आप खीची चली जाए देखते ही देखते स्तरी पुरुष जुंड के जुंड बनाकर मंगल गीत गाते हुए नीरु के घर बच्चा देखने को आने लिए परमेश्वर कबिर जी को देख कर कोई कहता यह बालत तो देव अवतार है कोई कहता कि यह तो साक्षा कि विश्णू जी आए है कोई कह रहा था यह भगवान शिव ही अपनी काशे नगरी को प्रितार्थ करने के लिए उत्पन्न हुए है अपनी अपनी समझ के अनुसार कोई कुछ कह रहा था तो कोई कुछ यह सब सुनकर नीमा अप्रसन्न हो जाती है मेरे बच्चे के विशे में कोई कुछ मत कहो तुमने कभी बच्चा देखा भी है कि नहीं ऐसे समुह के समुह मेरे बालक को देखने आ रहे हो नीमा, हमने बालक तो बहुत देखे हैं, परन्तु आपके बालक जैसा कभी नहीं देखा, इसलिए हम इसे देखने आये हैं हे भगवान शंकर, इनकी नजर से मेरी बच्चे की रक्षा करना नीमा ने बालक रूप में परमेश्वर कभीर जी को जोंहें दूद पिलाने की कोशिश की, तो परमेश्वर ने मुह बंद कर लिया सर्व प्रैत्न करने पर भी नीरू नीमा बालक को दूद पिलाने में असफ़ रहे 25 दिन बीद गए, परन्तु बालक ने कुछ नहीं खाया पिया माता, पिता, चिन्तित हो गए कि बच्चे को किसी की नजर लग गई है लेकिन भले ही 25 दिन हो गए, फिर भी बालक रूप में परमेश्वर का शरीर पूर्ण रूप से स्वस्थ था परन्तु नीमा को डर था कि बिना कुछ खाय पिये यह बालक जीवित कैसे रहेगा इसकी कभी भी मृत्य हो सकती है यह सोच कर एक दिन नीमा फूट फूट कर रो रही थी और व्याकुल होकर भगवान शंकर से रह रह कर प्रात्ना कर रही थी कि यह शंकर भगवान यह तो यह बालक देना ही नहीं था जैसे तेसे रो धो कर में अपना जीवन व्यतित कर लेती और अब दिया है तो यह मुझसे छीनो मत इसके बेना मैं नहीं रह सकती यह बालक मरेगा तो इसके साथ मैं भी मरूंगी तब प्रमात्मा जो अजर अमर अविनाश है भगवान शिव को प्रेणा करके बलाते हैं क्योंकि उन्हें पता था कि मैं तो मारूंगा नहीं पर मेरी चिंता में जुरून मर जाएगी क्यों रो रही हो बेटी क्या परेसानी है आपकी हे माहत्मा जी हम निसंतान थे 25 दिन पूर भगवान शंकर जी ने यहां बालक हमें दिया लेकिन अभी तक इस बच्चे ने दूद नहीं पिया सभी कोशिशे करके हम ठक चुके हैं आज भी इसने कुछ भी आहर नहीं किया मैं इसलिए रो रही हूँ कि अब यह बालक मरेगा और इसके साथ मैं भी आत्मात्या करूंगी आपका बालक मुझे दिखाईए इस बालक की लंबी आयू है यह मरने वाला नहीं है देख नीमा कितना स्वस्थ है कमल जैसा चहराखिला है हे विप्रवर पनावटी सांत्वना से मुझे संतोश होने वाला नहीं है बच्चा दूद पिएगा तो मुझे सुख की सास आएगी फे शंकर जी आप इन्हें कहो एक कुवारी गाय लाए जिस पर आप अपना आशिरवाद भरा हाथ रखना फी वह दूद देगी मैं उस कुवारी गाय का ही दूद पिऊगा बेटी अपने पती को बुलाओ नीरू एक कुवारी गाय ले आओ और साथ में कुम्हार के घर से एक घड़ा भी लेकर आना वह बच्चिया दूद देगी उस दूद को यह बालक पिएगा नीरू कुछ देर बाद ही एक बच्चिया और मटका लेकर आ जाता है जिसके बाद परमेश्वर कबिर जी के आदेशानुसार वी प्ररुपधारी शिवजी ने उस कुमारी गाय की पीट पर आशिरवाद भरा हाथ रखा उसी समय उस कुमारी गाय के थन लंबे लंबे हो गए और थनों से दूद की धार बह चले नीरू ने पहले ही वह पात्र गाय के थनों के निचे रख दिया था दूद का पात्र भरते ही थनों से दूद निकलना बंध हो जाता है फिर उस दूद को शिशु रूपधारी परम पत्पश्चात विप्ररूपधारी शिवजी वहां से चले जाते हैं। नीरु नीमा पहले हिंदु ब्राह्मन ब्राह्मनी थे। तो लालचवश ब्राह्मन लोग बालक रूप परमेश्वर का नाम रखने नीरु के घर आते हैं। लेकिन मुसल्मानों का दबदबा होने के कारण उनसे हिंदु समाज दबता था। काजियों ने कहा कि अब यह मुसल्मान हो चुके हैं। लड़के का नामकरन हम मुसल्मान विधी से ही करेंगे। इतना कहकर नामकरन के उद्देश से काजी कुरान शरीफ को खोलता है। जिसमें प्रतम प्रुष्ट की प्रतम पंक्ती का प्रतम अखर कबीर लिखा मिलता है। काजीों ने सोचा कि कबीर नाम का अर्थ बढ़ा होता है। तो एक छोटी जाती के बालक का नाम कबीर रखना उचित नहीं रहेगा। यहां सोचकर काजी द्वारा पुना पवित्र कुरान शरीफ को खोला गया तो दोनों प्रुष्ट पर कबीर कबीर अक्षर लिखे में। इसके बाद काजी ने पूरी कुरान शरीफ का निरिख्शन किया तो पूरी कुरान शरीफ में कबीर कबीर अक्षर लिखाता अन्य ल बालक नहीं है इस बालक ने कोई जादू जंतर करके हमारी कुरान शरीफ को ही बदल डाला ते काशी के काजियो मैं कबीर अल्ला हूँ अल्ला हूँ अकबर हूँ वल्युग मेरा नाम कबीर ही रहेगा काशी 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